नमस्कार। आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि हमारे जीवन में सफलता के लिए मेहनत, उत्साह का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस व्यक्ति के अंदर एनर्जी लेवल डाउन है, एक्साइटमेंट नहीं है, उसके रिलेशन हेल्दी नहीं है, तो वो जीवन में तरक्की नहीं कर पाता। आपके रिलेशन समाज में, आपके रिश्तेदारी में, आपके यार दोस्तों में हेल्दी रहना, आपका स्वस्थ होना, ये सब बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्लैनेट की जो कालपुरुष कुंडली के अनुसार सभी के लिए लग्नेश का काम करता है। और लग्नेश की पावर आप समझते हैं कि जिस व्यक्ति का लग्नेश कुंडली के अंदर पावरफुल पोजीशन में हो, वो व्यक्ति जीवन में अपने मेहनत के दम पर सफलता एक दिन निश्चित तौर पर अर्जित करता है। अब कुंडली के अंदर अलग-अलग हाउसेस होते हैं, लगन भाव, द्वितीय भाव, तृतीय भाव, चतुर्थ भाव, इस तरह ट्वेल्व हाउसेस हैं। किसी व्यक्ति का भाग्य भाव मजबूत है तो उसको कम मेहनत पर ज़्यादा सफलता मिल जाती है। जिसका भाग्य भाव कमज़ोर है उसको जीवन में ज़्यादा मेहनत करके सफलता मिलती है। सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी ये हमारे लगन पे डिपेंड करता है कि अगर लगन पावरफुल है तो निश्चित तौर पर एक दिन सफलता अवश्य मिलेगी। तो लगन को मजबूत करने के लिए इस पे हमने पास्ट में बात करी थी कि how to make powerful your lagna. तो आज हम बात करने वाले हैं मार्स, मंगल के बारे में। मंगल को लेके सबसे ज़्यादा मन में शंका रहती है, मार्स अच्छा है या ख़राब है, मांगलिक योग है या दोष है, इन सब बातों के प्रश्न हमारे दिमाग में घूमते रहते हैं, मगर होता क्या है ये पता नहीं है। एक भ्रम रहता है कि मांगलिक है तो मांगलिक से शादी होनी चाहिए, अदरवाइज मैरिड लाइफ में चैलेंजेस आते हैं, ये होता है वो होता है, क्यों होता है उसके बेसिक कारण को हम नहीं जानते। मंगल की आज हम बात करेंगे कुंडली के ट्वेल्व हाउसेज में। अब कुंडली के बारह घर हैं, ये आप सभी को पता है। बारह ही घरों में कोई ना कोई प्लैनेट देखने को मिल जाते हैं। मंगल आपकी कुंडली में, आपके परिवार वालों की कुंडली में कहीं ना कहीं किसी न किसी हाउस में बैठा दिखाई देगा। तो यहाँ पर मंगल कुंडली में कहीं भी बैठा हो, वो अच्छा है या बुरा है, आज उसकी बात नहीं करेंगे। वो कैसी भी पोजीशन में है, अच्छा है तो भी, खराब है तो भी, हमें नहीं देखना आता कि अच्छा है या खराब है, मगर उसके सीक्रेट फैक्ट, उसके अमेजिंग फैक्ट जो आपको मिलेंगे मिलेंगे और उसको कैसे हमें और अच्छा करना है और पावरफुल करना है, उसकी बात करेंगे कुंडली के बारह ही घरों के बारे में। तो मार्स स्टार्ट करते हैं कुंडली के फर्स्ट हाउस से। देखिए यहाँ पर जब हम बात करते हैं कुंडली की, तो कालपुरुष कुंडली की बात करते हैं। कालपुरुष कुंडली को समझना सबसे ज़्यादा जरूरी है। कालपुरुष कुंडली की जब बात करते हैं तो कालपुरुष कुंडली एक नंबर से स्टार्ट होती है, यानी कि लगन के अंदर एक नंबर की राशि आती है। एक नंबर की राशि आप सभी को पता है मेष राशि है और उसके जो लॉर्ड हैं वो मार्स हैं। मार्स का पावरफुल होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसको लेके पहले भी कई बार बात करी है कि मार्स की इम्पोर्टेंस हमारे ऋषि मुनियों ने सबसे ज़्यादा बताई है। क्यों बताई है और उस इम्पोर्टेंस को समझते हुए, क्योंकि आज आप सब लोग ज्योतिष के बारे में रुचि रखते हैं, ज्योतिष की गहराई को समझने का प्रयास कर रहे हैं, मगर आपको ये बात समझ में आ गई कि मेरे जीवन के अंदर परेशानी अगर रही है तो उसके पीछे ये कारण थे और इसको अगर मैं समय रहते समय लेता तो अब तक काफ़ी हद तक ठीक कर सकता था। मगर ये प्रॉब्लम दिमाग में आई कि ये प्रॉब्लम तो हर किसी के साथ, हमारे आने वाली पीढ़ियों के साथ भी रहने वाली है, क्योंकि कुंडली हमेशा यही रहेगी। हमारी कुंडली के अंदर आपको बताया पहले भी कि छह सेक्टर होते हैं, health, wealth, career, education, married life, संतान। ये छह के छह सेक्टर ना किसी के अच्छे होते ना किसी के खराब होते हैं, यानी कि छह के छह ना अच्छे होंगे ना छह के छह खराब होंगे। कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हर एक के लाइफ में, दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो, चाहे कितना ही बड़ा आदमी क्यों ना हो। तो अगर समय रहते अपनी लगन कुंडली के अनुसार इन सब बातों को समझ लें तो हम निश्चित तौर पर परेशानियों को ठीक कर सकते हैं, आने वाले समय को ठीक रख सकते हैं। तो मंगल हमारी कुंडली में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे करता है? मंगल तीन घरों पे अपना मुख्यतः प्रभाव रखता है, कनेक्शन रखता है। लगन भाव, क्योंकि कालपुरुष कुंडली के अनुसार बात करते हैं तो मेष राशि नंबर आठवां घर, आठवां घर किसका होता है? हमारे अकल्ट साइंस का, हमारे रोग का, लंबी बीमारी का, हमारे एक्सीडेंट वगैरह, ये सब आठवें घर से कनेक्ट होते हैं।
आठवां घर मृत्यु भाव है, लगन आयु का भाव है, लगन जिसका मजबूत होगा आयु कहीं ना कहीं उसकी लंबी अवश्य होगी। दूसरा, एक और आठ नंबर की राशि मंगल की अपनी राशि है। मंगल उच्च होते हैं, यानी कि उच्च की राशि कौन सी है मंगल की? दस नंबर मकर राशि। मकर राशि आपका टेंथ हाउस में आती है। तो यहाँ पर टेंथ हाउस हमारा किसका है? कैरियर का। कैरियर किसी भी फील्ड में हो, चाहे आपका जॉब हो, बिजनेस हो, ये सब अलग विषय हैं, मगर किसी भी फील्ड में हो कैरियर आपका मंगल से कनेक्टेड होता है। मार्स आपकी कुंडली में कहीं भी बैठे उसको अच्छा कैसे रखना है उसकी बात करेंगे और उसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करेंगे। पहला घर लगन भाव। लगन भाव में मंगल अगर बैठता है तो it's create a Raj Yoga in chart, excellent placement. Normally Mangal fourth house और एट्थ हाउस में ही ज्यादा खराब माना गया है, बाकी सभी घरों में नॉर्मल अच्छा माना गया है, मगर अदर हाउसेज में भी ये खराब हो सकता है और जो खराब बताए गए हैं फोर्थ हाउस और एट्थ हाउस उनमें अच्छा भी हो सकता है। तो पहले जब मंगल के हमने ट्वेल्व हाउसेस के बारे में बात करी थी तो वहां पर बताया था हर एक हाउस के ऊपर अलग-अलग सेपरेट वीडियो को लेकर कि किसी भी हाउस में बैठ के मंगल आपका अच्छा या कोई भी प्लेनेट हो आपका नौ के नौ ग्रह, इसकी बात हम स्टार्टिंग की वीडियोस में कर चुके हैं। Mars is twelfth house, Jupiter in twelfth house, तो वहां पे जाके आप डीपली समझ सकते हैं। अब आपका मंगल किसी भी हाउस में हो ट्वेल्व में से, तो यहाँ पर उसको अच्छा कैसे रखना है। फर्स्ट हाउस, फर्स्ट हाउस में अगर आपका मार्स है तो क्या करता है, स्वभाव के अंदर थोड़ा सा एग्रेशन देता है, गुस्सा देता है। मंगल क्या है? मंगल हमारी कुंडली के अंदर सेनापति है। मंगल की इंपॉर्टेंस को समझना सबसे पहले जरूरी है कि मंगल हमारी कुंडली में सेनापति है। कुंडली के अंदर जो नौ ग्रह हैं उसमें राजा कौन है? सूर्य, सेनापति मंगल। कहीं भी अगर कहीं लड़ाई होती है राजा के तो वो किसे भेजता है? सेनापति को। सेनापति जाता है, जंग जीत के आ जाता है। तो सारे काम कौन करता है? मंगल। इसी तरह जिंदगी की जो लड़ाई है उसके अंदर आपका मंगल जो सेनापति का रोल प्ले करता है उसका अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। वो कैसे अच्छा रखा जाए? फर्स्ट हाउस में अगर मंगल है तो राजयोग बनाता है, मगर राजयोग कब बनाएगा? जब वो शुभ स्थिति में हो, यानी कि अच्छा हो। मंगल फर्स्ट हाउस में ग्रह फल का होता है, यानी कि इसका डायरेक्ट कोई उपाय यहाँ पर किया नहीं जाता। अब यहाँ पर जो उपाय की बात करेंगे वो वर्षफल और लगन कुंडली दोनों के अनुसार कैसे करने हैं उसकी बात करेंगे।
अगर आपकी लगन कुंडली में मंगल फर्स्ट हाउस में है तो ऐसे जातक थोड़ा एग्रेसिव, एग्रेसिव स्वभाव के होते हैं। नॉर्मली ऐसा जातक अपने घर में बड़ा होता है, इसके बड़ा भाई कोई होता नहीं है। और अगर लड़की की कुंडली हो तो ये बहनों में बड़ी होती है, इसके कोई बड़ी बहन नहीं होती। मगर 98% केस में ये देखने को मिलता है कि ऐसा जातक घर में बड़ा होता है, या लड़की हो तो घर में बड़ी होती है, वो बहनों में, वो भाइयों में। अगर उसके कोई बड़ा भाई हो या लड़की है तो उसके कोई बड़ी बहन हो, तो जीवन में वो किसी न किसी कारण, यानी कि जो बड़ा भाई होगा वो किसी न किसी कारण दुखी रहेगा, और लड़की का चार्ट है तो अगर बहन होगी उसकी बड़ी तो जीवन में किसी न किसी कारण दुखी अवश्य मिलेगी, उसके जीवन में कोई ना कोई दुख अवश्य होगा। ऐसे जातक नॉर्मली अपने आप को फिट रखना, स्पोर्ट एक्टिविटीज, जिम जाना वगैरह पसंद करते हैं। ऐसे जातक की अगर हम बात करें तो इनके परिवार खानदान में कोई ना कोई पुलिस में, आर्मी में या मेडिकल के प्रोफेशन में देखने को मिल जाता है। अब आप अगर अपनी कुंडली में देखेंगे और आपको लगता है कि हमारे परिवार में तो ऐसा कोई नहीं रहा है, तो अगर शादी नहीं हुई तो इन लॉज में देखने को मिल जाएगा, ननियाल में मिल जाएगा, तो मिलेगा जरूर। ऐसे जातक को अपने मंगल को अच्छा रखने के लिए अपने भाइयों के साथ रिलेशन हेल्दी रखने चाहिए, because Mars is the कारका ऑफ ब्रदर। ऐसे जातक को लाल रंग का रुमाल सदैव अपनी जेब में रखना चाहिए। तो आप डेली जो हैंकी यूज करते हैं वो रेड कलर का रखिए। सिल्वर का स्क्वायर पीस वो कुंडली के किसी भी हाउस में आपका मंगल है, एक से लेके बारह तक कहीं भी हो, सिल्वर का स्क्वायर पीस हर एक को अपनी पॉकेट में या पर्स में अवश्य रखना चाहिए। कैसा होना चाहिए सिल्वर का square piece? One inch by one inch and the corner should be very sharp. यही मंगल अगर कुंडली के सेकंड हाउस में है तो ये मंगल जातक को अच्छी खासी प्रॉपर्टी देता है। ऐसा जातक स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, जो बात मन में होती है वो जुबान पे होती है। खाने पीने के बड़े शौकीन होते हैं और मोस्ट ऑफ टाइम देखा गया है कि अगर ये बनाते हैं तो बनाते ही बहुत अच्छा है। बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट है मंगल का, प्रॉपर्टीज वगैरह अच्छी खासी देता है। इसी मंगल को शुभ रखने के लिए क्या किया जाए, तो यहाँ पर वर्षफल कुंडली के अनुसार, क्योंकि ये मंगल लगन कुंडली में है तो आप लगन कुंडली में कोई प्लांट अच्छा है, एक्सीलेंट, अगर अच्छे प्लेसमेंट के साथ, यानी कि सेकंड हाउस में मंगल नॉर्मली बहुत अच्छा माना जाता है, मगर अगर दृष्टि से, युति से या और किसी योग के कारण, बहुत सारे ऐसे कॉम्बिनेशन आपको पहले बताए हैं, सूर्य शनि मिल रहे हैं तो मंगल खराब हो जाता है, बुध केतु मिल रहे हैं तो मंगल कहीं ना कहीं खराब जरूर हो जाता है कुंडली में।
90 परसेंट केस में मंगल किसी न किसी कारण से खराब ज़रूर हो रहा होता है। तो मंगल को ठीक रखना बहुत ज़रूरी होता है और मंगल की इंपॉर्टेंस को देखते हुए हमारे पूर्वजों ने सप्ताह के सात दिनों में मंगलवार को प्रसाद चढ़ाकर बांटने की परंपरा बना दी। क्या बाकी दिन इंपॉर्टेंट नहीं है? सभी इंपॉर्टेंट है, मगर इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, इसके वजह से उन्होंने कहा एक दिन को फिक्स कर दीजिए और वो परंपरा काफ़ी टाइम से चली आ रही है। तो ये इस बात को भी इंडिकेट करती है कि लाल किताब जो है उसके अंदर जो चीज़ें बताई गई हैं वो बहुत प्राचीन काल से चली आ रही हैं। किताब बेशक चाहे बाद में लिखी गई हो, या इसको ये कह लीजिए कि इसके जो रूल थे वो एक तरह से बिखरे हुए थे, उनको एक माला के रूप में पिरो के लाल किताब के रूप में आपके सामने पेश किया गया। तो that is very amazing book जो बताती है कि चीज़ों को ठीक कैसे रखना है। यही मंगल अगर कुंडली के थर्ड हाउस में प्लेस्ड हो तो ऐसे जातक दूसरों के काम बड़े आते हैं मगर दूसरों से काम ले नहीं पाते, अपने ससुराल वालों के लिए भाग्यशाली होते हैं। ऐसे जातक लड़का और लड़की अगर मंगल अच्छा है, यानी कि आफ्टर मैरिज इनके ससुराल वाले डेफिनेटली राइज करते हैं। ऐसे जातक जिम जाना, योगाभ्यास करना या स्पोर्ट एक्टिविटीज को करना पसंद करते हैं, या इनके घर में जिम का सामान रखा मिल जाता है। ऐसे जातक अगर जिम जाना, योगाभ्यास करना पसंद करते हैं, ऐसे जातक को मंगल को ऐसे जातक खाने पीने के बड़े शौकीन होते हैं, they love to eat the food. अगर इनको खाना इनकी पसंद का ना मिले तो आंखों में आंसू इनके तैयार रहते हैं, इतना ज़्यादा ये फूड पसंद करते हैं। मगर इनको अपने आप को मोटा नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली ऐसे जातक थोड़ा सा हेल्दी देखने को मिलते हैं। और इनको मार्स क्या है, हमारी बॉडी में ब्लड का कारक, तो इनको ब्लड से रिलेटेड जैसे हाई बीपी, ब्लड इन्फेक्शन वगैरह या ब्लड से रिलेटेड और कोई बीमारी भी देखने को अवश्य मिल जाती है। मंगल लगन कुंडली में अच्छा या खराब है, सिल्वर का स्क्वायर पीस तो रखिए रखिए। एक थ्री मेटल की रिंग, थ्री मेटल की रिंग कैसे होती है कि तीनों मेटल को मिलाकर मेल्ट कर कर फिर वो रिंग तैयार की जाती है। कौन कौन सी metal? Gold, silver and copper, that is called ढलाई वाला छल्ला ज्वेलर्स की लैंग्वेज में। इसको भी आप पहन सकते हैं अपने राइट हैंड की रिंग फिंगर में। तो ये दो काम तो आजीवन भर के लिए कर ही लें। अब मंगल को अच्छा रखने के लिए क्या दो चीजें तो परमानेंट है जो लगन कुंडली के अनुसार है, मगर आपका मंगल कुंडली के किसी भी हाउस में बैठ के अगर लगन चार्ट में खराब है तो उसके उपाय वर्ष फल के अनुसार आपको लगातार करने चाहिए। वर्ष फल यानी कि ये साल आपका कैसा जाएगा, इस साल मंगल जिस हाउस में बैठा है उस हाउस से रिलेटेड अगर लगन कुंडली में खराब है और वर्ष फल में जिस हाउस में जाएगा उस हाउस से रिलेटेड खराब रिजल्ट देगा।
तो यहाँ पर उसको ठीक रखने के लिए आपको वर्षफल के अकॉर्डिंग, उसके प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग रेमेडी करनी होगी। जैसे पहले हाउस में है तो वहां पे डायरेक्ट कोई रेमेडी नहीं होगी। आपका बर्थडे आ रहा है, आपने देख लिया वर्षफल में मंगल फर्स्ट हाउस में आ रहा है, तो आप खूब मीठा बांटिए। यही मंगल सेकंड हाउस में आ रहा है तो पीले मीठे चावल मंदिर में हर मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगाकर वहां लोगों को बांटिए। थर्ड हाउस में आ रहा है तो लोगों को भोजन कराइए, गरीबों को, ये बहुत अच्छा परिणाम देगा। फोर्थ हाउस में यही मंगल अगर लगन कुंडली में प्लेस्ड है तब क्या करें? ऐसे जातक के स्वभाव में काफी ज्यादा एग्रेशन, गुस्सा देता है। जातक का अपने घर में दबदबा रहता है, ज्यादा किसी की सुनना पसंद नहीं करते। और ये मंगल अगर ज्यादा खराब स्थिति में हो, क्योंकि ज्यादा या कम खराब स्थिति ये भी आपके लगन कुंडली के अंदर अन्य योगों से तय की जाती है कि और क्या कॉम्बिनेशन कुंडली बने हुए हैं। मान लें एक कॉम्बिनेशन मंगल को खराब कर रहा है, अब मंगल खराब के दस कॉम्बिनेशन बताएं, उसमें से किसी की कुंडली में एक कॉम्बिनेशन बना हुआ है, किसी की में दो कॉम्बिनेशन बने हैं, किसी की में पांच बने हैं, किसी की में दस बने हैं। तो अगर ज्यादा कॉम्बिनेशन खराब के बने हैं तो ऐसे में वो उतना ही ज्यादा खराब रिजल्ट देगा। यही मंगल जो फोर्थ हाउस में लगन कुंडली में है, तो जो आपको बताया ये दो काम, एक स्क्वायर पीस और एक छल्ले वाला, ये तो करना ही करना है। साथ ही वर्ष फल में जहां जाए उस हाउस के अकॉर्डिंग रेमेडी करनी है। वर्ष फल में फोर्थ हाउस में आ जाए और खराब पोजीशन में हो तो मिट्टी के कुल्हड़ में शहद भरकर किसी वीरान जगह में गड्ढा खोद के दबा दें और खोदने का औजार वहीं छोड़कर आए। ये रेमेडी वर्षफल स्टार्ट होने के बाद किसी मंगलवार को अवश्य कर लें। पांचवें घर का मंगल ये जातक को बहुत ज़्यादा शार्प माइंडेड बनाता है, बहुत तेज दिमाग चलता है। ऐसे जातक के उठते बैठते घुटनों में चटकी आवाज़ आती है, रात की नींद डिस्टर्ब रहती है। ऐसे जातक के परिवार में घर का कोई बुजुर्ग मेडिसिन के प्रोफेशन में रहा होता है, वो चाहे होम्योपैथी हो, एलोपैथी हो या आयुर्वेदिक हो। ऐसे जातक की अगर बात करें तो थोड़ा स्वभाव के अंदर एग्रेशन, गुस्सा जरूर रहता है, क्योंकि पांचवा घर सूर्य का है। सूर्य के घर में मंगल जब बैठते हैं तो मंगल और सूर्य का कॉम्बिनेशन बन जाता है। ऐसे में यहाँ पर सूर्य और मंगल जब कुंडली मिलते हैं तो कुंडली में मून खराब रह जाता है, हो जाता है। जातक की रात की नींद डिस्टर्ब रहती है। इनको क्या करना चाहिए? अगर पांचवें घर में मंगल बर्थ चार्ट में हो तो नीम का पौधा अपने घर में लगाना चाहिए और रात को पानी सराने रखकर उसमें देना चाहिए। यही मंगल अगर वर्षफल कुंडली में फिफ्थ हाउस में आ जाए तो रात को पानी सराने रखकर किसी भी पौधे में डालें। सिक्स्थ हाउस में मंगल अगर आपके बर्थ चार्ट में प्लेस्ड है, सिक्स्थ हाउस का मंगल क्या करता है कुंडली के अंदर, सिक्स्थ हाउस कालपुरुष कुंडली के हिसाब से देखें तो बुध और केतु का है, केतु इस घर के कारक है और बुध क्या है, मालिक। मंगल दोनों का एनिमी है, यहाँ पर दोनों को खराब करता है। तो यहाँ पर बुध, मंगल और शनि तीनों कुंडली में खराब हो जाते हैं।
अब मंगल सिक्स्थ हाउस वाले को क्या कहा गया है कि they should avoid celebration and sweet distribution. इनको सेलिब्रेशन जितना ज़्यादा करते हैं जीवन में, और इनको शौक होता है कि बर्थडे सेलिब्रेट करने का। बेसिकली होता क्या है कि जिसकी कुंडली में प्लैनेट जिस काम को करने को मना करते हैं, वो व्यक्ति जीवन में वही काम ज़्यादा करने का शौकीन होता है या करता रहता है, और यही उसकी परेशानी का बड़ा कारण रहता है। तो हमें समय रहते जितना जल्दी ये समझ में आ जाए कि हमारे नाइन प्लैनेट हमारे लगन चार्ट के अकॉर्डिंग आजीवन किन कामों को मना कर रहे हैं, वो काम नहीं करने, तो हमारी आधी प्रॉब्लम वैसे ही सॉल्व हो जाती है। तो मंगल अगर लगन कुंडली में सिक्स्थ हाउस में है तो ऐसे जातक डिस्ट्रीब्यूशन स्वीट्स का और सेलिब्रेशन पसंद करते हैं, बट करना नहीं चाहिए। जितना करेंगे मार्स उतना पावरफुल होगा, जितना पावरफुल होगा उतना शनि बुध और केतु को परेशान करेगा। शनि क्या है, सीधा कनेक्शन टेंथ हाउस से है, कैरियर का है, तो कैरियर रिलेटेड चैलेंजेस आएंगे। मंगल यही आपका वर्षफल कुंडली में सिक्स्थ हाउस में आ गया तो सैटर्न को खराब करेगा। सैटर्न कुंडली के जिस हाउस में बैठा है कैरियर की प्रॉब्लम देगा। सैटर्न जिस हाउस में बैठा है उस हाउस से रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। यानी कि सिक्स्थ हाउस में मंगल बैठा है, सैटर्न कुंडली के अंदर अच्छे हाउस में प्लेस्ड है तो भी वहां पर उस घर के फलों को खराब करेगा। <clears throat> यही मंगल सिक्स्थ हाउस में जब होता है तो ऐसे जातक के घर में हमेशा कुछ ना कुछ मीठा रखा जरूर मिल जाता है। ऐसे जातक जो हैं संतान को लेकर जीवन में कोई ना कोई चिंता परेशानी बनी रहती है। कमर दर्द, पैरों में तकलीफ की शिकायत भी इनको परेशान करती है, क्योंकि केतु को खराब कर रहा है। यही मंगल सेवेंथ हाउस में आ जाता है तो सेवेंथ हाउस में एक्सीलेंट प्लेसमेंट है, मगर यही मंगल अगर खराब हो तो जातक के तीन ऑपरेशन करा देता है, पति पत्नी में लड़ाई झगड़े की स्थिति पैदा करता है, लाइफ पार्टनर थोड़ा एग्रेसिव नेचर के मिल जाते हैं, चिड़चिड़े स्वभाव के मिल जाते हैं। इसी मंगल को अच्छा कर लिया जाए तो ये एक राजयोग बना देता है, क्योंकि सातवें घर का मंगल विष्णु की तरह पालना करने वाला कहा गया है। यानी कि ऐसे जातक के जीवन में कोई ना कोई जिम्मेदारी जातक के पास हमेशा रहती है और उस जिम्मेदारी का निर्वाह करना ही जातक को धन की प्राप्ति कराता है।
अब मंगल सातवें घर में अगर वर्षफल कुंडली में है और आपको नहीं पता कि अच्छा या खराब है, मगर उसके अच्छे रिजल्ट लेने हैं तो सूजी का हलवा पानी की जगह दूध डालकर बनाएं, परिवार के साथ खाएं और उसका कुछ हिस्सा बाहर लोगों में बांटें। यही मंगल अगर आठवें घर में आ जाता है तो आठवें घर में अकेला मंगल नॉर्मली अच्छा माना जाता है, मगर अगर किसी कारण से खराब हो रहा है तो एग्रेशन, गुस्सा काफी ज्यादा देता है, भाइयों के साथ रिलेशन खराब करता है और एक्सीडेंट वगैरह की घटना भी यहाँ पर क्रिएट करता है। इसको अच्छा रखने के लिए क्या करना चाहिए, अगर वर्ष फल में आ जाए तो मिट्टी के कुल्हड़ में शहद वाली रेमेडी। दूसरा, वर्ष फल के अनुसार और रेमेडी है कि धर्म स्थान में कोई चीज देनी है या वर्ष फल चतुर्थ भाव में देनी है, यानी कि जल प्रवाह करनी है, तो वो वर्ष फल पे डिपेंड करता है, मगर ये रेमेडी तो कर ही लेनी चाहिए। यही मंगल अगर नाइन्थ हाउस में और अच्छी पोजीशन में हो तो जातक के फादर का काफी ज्यादा स्टेटस अच्छा होता है, प्रॉपर्टीज वगैरह अच्छी गेन करते हैं। जातक खाने पीने से संबंधित कामों से लाभ प्राप्त करता है। ऐसे जातक अपने भाइयों के साथ अगर मिलके रहता है, भाइयों के साथ रिलेशन हेल्दी रखता है तो काफी ज्यादा जीवन में ग्रोथ देता है, भाग्य भाव है, भाग्य को बढ़ाता है। ऐसे जातक के भाई से नॉर्मली रिलेशन हेल्दी नहीं रहते, मगर हेल्दी रखने चाहिए, तभी जीवन में ग्रोथ मिलती है। लगन कुंडली में हो तो राइट हैंड के राइट हैंड में लाल रेशमी धागा हमेशा बांध के रखें। वर्ष फल में आ जाए तो यहाँ पर वर्ष फल के अनुसार रेमेडी, यानी कि बृहस्पति कुंडली में कहीं भी हो उसको अच्छा रखें वर्ष फल के अनुसार। और वर्ष फल के रेमेडी सारी इसलिए डिस्कस नहीं की जाती हैं क्योंकि यहाँ पर डिपेंड ये करता है कि रेमेडी करानी किस तरह से है, मगर फिर भी भोजन कराना, मीठा बांटना ये मंगल को अच्छा ही रखता है। पर यहाँ पर सिर्फ इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वर्ष फल में कुंडली में मंगल सिक्स्थ हाउस में हो तो, या वर, वर्षफल कुंडली में शनि फर्स्ट हाउस में हो तब यहाँ पर मंगल की जो आइटम्स हैं, मीठा बांटना, ये सब चीजें अवॉइड करनी चाहिए, अदरवाइज ये उल्टा नेगेटिव रिजल्ट देती हैं। यही मंगल टेंथ हाउस में अगर आपके लगन कुंडली में है तो क्या करता है, जातक को अच्छा कैरियर देता है, जातक के खानदान में कोई ना कोई पुलिस आर्मी में देखने को मिल जाता है। जातक के कैरियर में एक बार चेंज जरूर आता है, या दूसरे साथ में एक कैरियर के साथ ही दूसरा काम भी ये स्टार्ट करते जरूर हैं, यानी कि चेंज इन कैरियर आता जरूर है। मगर मंगल टेंथ हाउस में जो उच्च के होते हैं उसको अच्छा कैसे रखा जाए, इसके लिए लगन कुंडली के अनुसार ब्रास मेटल के डियर हिरन अपने घर में स्टैंडिंग पोजीशन में हमेशा रखने चाहिए एज ए शो पीस। वर्षफल कुंडली में आ जाए तो किसी जू वगैरह में या किसी ऐसी जगह पे जहां हिरण मिल जाए उनको भुने हुए चने जरूर खिलाने चाहिए। ये मार्स कैसे भी हो उसको कंट्रोल करके रखेंगे, अच्छा करके रखेंगे।
यही मंगल अगर इलेवेंथ हाउस में आ जाए, इलेवेंथ हाउस किसका होता है? सैटर्न का। सैटर्न का ज़्यादा कंट्रोल रहता है, मगर इलेवेंथ हाउस के कालपुरुष कुंडली के अनुसार सैटर्न ऑनर है और कारक कौन है? Jupiter. Jupiter is the friend of Mars. तो यहाँ पर जुपिटर के घर में, क्योंकि सैटर्न का तो सपोर्ट मिलेगा नहीं, तो जुपिटर कुंडली में जैसा होगा वैसा मंगल इलेवेंथ हाउस का रिजल्ट देगा। इलेवेंथ हाउस का मंगल अगर लगन कुंडली में अच्छा हुआ और जुपिटर भी अच्छा हुआ तो बहुत बढ़िया रिजल्ट देगा, मगर जुपिटर खराब हुआ तो यहाँ पर ही खराब रिजल्ट देगा। तो जुपिटर की रेमेडी करके जुपिटर को ठीक कर लें। यही मंगल वर्षफल कुंडली के अंदर अगर इलेवेंथ हाउस में प्लेस्ड है तो यहाँ पर जुपिटर को चेक करें और जुपिटर की रेमेडी करें। साथ ही आप धर्म स्थान पर कोई टेंट वगैरह लगवाकर भंडारा वगैरह करा दें, ये आपको काफी ज्यादा शुभ परिणाम देगा उस साल के लिए। इलेवेंथ हाउस का मंगल परिवार में अगर खराब हुआ तो किसी की डेथ करा, डेथ की सूचना देगा, और अगर अच्छा हुआ तो किसी जन्म, बच्चे का जन्म होना या किसी की शादी होना, इस तरह की घटना उस साल अवश्य देगा। यही मंगल अगर कुंडली के ट्वेल्थ हाउस में प्लेस्ड है तो excellent placement of Mars in twelfth house, twelfth house में मंगल है तो ऐसे जातक के परिवार खानदान में कोई ना कोई मेडिकल प्रोफेशन में जरूर मिलता है। जातक को खुद भी मेडिसिन की नॉलेज अच्छी खासी होती है, दूसरों को एडवाइस भी करते हैं कि अगर तबीयत खराब है तो ये मेडिसिन खा लीजिए, घर में एक्सपायर मेडिसिन रखी होती है। मंगल ट्वेल्थ हाउस में अच्छा होता है तो जीवन में हर तरह की ग्रोथ देता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ट्वेल्थ हाउस में मंगल अगर प्लेस्ड है और अगर अच्छा है तो जातक को कुंडली में शनि, राहु, केतु, बुध ये कितने भी खराब क्यों ना हो परेशान नहीं कर पाते, क्योंकि मंगल यहाँ पर अकेला कंट्रोल कर लेता है। अब लगन कुंडली के अनुसार ट्वेल्थ हाउस में मंगल है तो दो आइटम तो आपको पहले ही बताई है कि आपका सिल्वर स्क्वायर पीस और वो, दूसरा जुपिटर के हाउस में बैठा है तो जुपिटर को अच्छा रखना जरूरी है, वो डिपेंड करता है जुपिटर कहाँ बैठा है। यही मंगल अगर वर्षफल कुंडली में ट्वेल्थ हाउस में आता है तो यहाँ पर जातक लोगों को ज्यादा से ज्यादा उस साल मीठा खिलाए, मीठा बांटे, खुद भी खाए और खिलाए और बांटे, उतना मंगल अच्छा होता चला जाएगा और उतना आपके फाइनेंस को अच्छा करता चला जाएगा। साथ ही इसकी दूसरी रेमेडी है वो आपका 200 ग्राम पताशे मंदिर में देना, यानी कि धर्म स्थान में देना। तो यहाँ पर जो लोग भी देख रहे हैं वो अपने धर्म स्थान को फॉलो करें।
तो बहुत सारे क्लाइंट हैं जो आपका मोमडन्स भी हैं, तो वो मस्जिद में दें इन चीज़ों को, वो फिर मंदिर में ना दें, पता लगा मंदिर देने चले गए। तो मार्स को ट्वेल्थ हाउस में कैसे ठीक रखना है, इसकी हालांकि और भी काफ़ी रेमेडीज़ हैं, मगर यहाँ पर जो रेमेडीज़ ज़्यादा नुकसान ना दें या साइड इफेक्ट ना दें उस तरीके से आपको बताई गई है, तो ये रेमेडीज़ आप इजीली कर सकते हैं। और मंगल को हर साल कुंडली के किसी भी हाउस में जैसे जैसे मूव कर रहा है तो इसके अकॉर्डिंग रेमेडी करके उसको ठीक रख सकते हैं। तो आज हमने मार्स के बारे में बात करी। अभी हम बात करने की सोच रहे हैं कि मार्स या अदर जो प्लैनेट हैं उनके साथ अदर कॉम्बिनेशन कैसे क्रिएट होते हैं या हमारी कुंडली में कितने कॉम्बिनेशन बने होते हैं, ये लोगों को नहीं पता होता। तो उन कॉम्बिनेशन को कैसे समझना है, कितने तरह से कॉम्बिनेशन बनते हैं। हम नॉर्मली क्या देखते हैं कि हमारे दो ग्रह कोई एक साथ बैठे हैं तो हमारी कुंडली में ये कॉम्बिनेशन बना हुआ है, मगर इसके अलावा कम से कम बीसियों कॉम्बिनेशन हमारी कुंडली में बने होते हैं, दो प्लैनेट के, तीन प्लैनेट के, जो हमें दिखाई नहीं देते मगर अपना काम रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देते हैं। कैसे देते हैं उसको समझाने का प्रयास करेंगे। तो इस टॉपिक के बारे में अगर आपका सुझाव हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ज़रूर बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।